कितने सालों से आपको पेट में दर्द हो रहा था?
एक साल से भैया। डॉक्टर ने बताया भैया कि बाएं गुर्दे में पथरी है। भैया डॉक्टर ने बताया, एक ने बताया 40,000 लगेगा, एक डॉक्टर ने बताया 50,000 लगेगा। हमारे पास कुछ नहीं था।
तो ये पथरी जो आपके स्क्रीन पर दिखाई जा रही है वॉशरूम के रास्ते से बाहर निकले। क्यों? क्या नाम है बहन जी आपका?
उषा।
आप कहाँ की रहने वाले?
नवस्ता डी, जिला प्रतापगढ़।
इस बहन की गवाही है कि इनको पिछले एक सालों से पेट में दर्द हो रहा था, जिसकी वजह से बहन बहुत ही ज़्यादा परेशान थी। क्यों बहन जी?
यस भैया।
कितने सालों से आपको पेट में दर्द हो रहा था?
एक साल से भैया।
एक सालों से आपको पेट में दर्द हो रहा था और ये जो दर्द था कभी कभी आपको अचानक बढ़ जाता था, जिसकी वजह से इस दर्द को सहना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता था।
यस। यस भैया।
उस समय जब दर्द बढ़ जाता तो आप डॉक्टर के पास जाते थे, आप दवा को लाते थे, उसको खाते थे, दर्द कम हो जाता था। कुछ दिन बीतने के बाद फिर दर्द बढ़ने लगता था, फिर डॉक्टर के पास जाते थे, इलाज करवाते थे, ठीक हो जाता था। इस तरह से पिछले एक सालों से आपके साथ ऐसा ही हो रहा था।
यस भैया।
फिर आप जब दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा, फिर आप डॉक्टर के पास गए।
यस भैया।
तो डॉक्टर ने बताया कि आपको जांच किया जाएगा, कि हम जांच के द्वारा ये पता चलेगा कि आपको बीमारी कैसी है, उसी प्रकार से आपका इलाज होगा।
यस भैया। यस भैया।
फिर आप डॉक्टर के पास गए, आपने अल्ट्रासाउंड करवाया। अल्ट्रासाउंड जब हुआ तो डॉक्टर ने क्या बताया कि आपको क्या समस्या है?
डॉक्टर ने बताया भैया कि बाएं गुर्दे में पथरी है।
डॉक्टर ने आपको रिपोर्ट में बताया कि आपके बाएं किडनी के बगल 11.8 mm की पथरी है,
यस भैया।
जिसकी वजह से आपको पेट में दर्द होता है और ये पथरी की जो साइज है ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी है, इसलिए इस पथरी का दवा से ये तो ठीक नहीं हो पाएगी, इसके लिए आपको ऑपरेशन लेना पड़ेगा।
यस भैया।
क्यों बहन जी?
यस भैया।
डॉक्टर ने क्या बताया कि कैसा इसका समाधान होगा?
डॉक्टर ने बोला कि बहुत जल्दी ऑपरेशन, पैसा का इंतजाम कर लो, ऑपरेशन होगा। बिना ऑपरेशन को यह बाहर नहीं निकलेगी, बहुत बड़ी पथरी हो चुकी है।
डॉक्टर ने आपको ये चीज़ बताया कि जैसे वो रिपोर्ट को देखा और बताया कि आपके जो किडनी के बगल, बाएं किडनी के बगल जो पथरी है वो 11.8 mm की है, इसलिए इसकी साइज़ बहुत ही ज़्यादा बड़ी है, ये दवा से ठीक नहीं हो पाएगी, इसलिए आपको जल्द से जल्द जितना भी जल्द हो सके आप ऑपरेशन करवाइए, नहीं तो ये पथरी जो है आपकी किडनी में भी प्रभाव डाल सकती है, आपकी किडनी को भी प्रॉब्लम कर सकती है। इस तरह से डॉक्टर ने आपको बोलकर ऑपरेशन करने के लिए समाधान दिया।
यस भैया।
और जब डॉक्टर ने बताया कितना पैसा लगेगा ऑपरेशन में,
भैया डॉक्टर ने बताया, एक ने बताया 40,000 लगेगा, एक डॉक्टर ने बताया 50,000 लगेगा। हमारे पास कुछ नहीं था, हमारे पास कुछ नहीं था। हम चले आए थे भैया और अपने प्रभु जी के वास में बैठे थे कि हमारा पिता सब कुछ करेगा।
जब आप डॉक्टर के पास गए, आप सोचिए कि ये बहन जब डॉक्टर के पास गई, अल्ट्रासाउंड करवाया इन्होंने, तो डॉक्टर ने बताया कि आपकी किडनी के बगल, बाएं किडनी के बगल पथरी है और पथरी की साइज़ इतनी ज़्यादा बड़ी है कि वो दवा से ठीक नहीं हो पाएगी। इसके लिए जल्द से जल्द आप ऑपरेशन करवाइए और ऑपरेशन में लगभग 40 से 50 हज़ार रुपये तक खर्च होंगे। लेकिन इस बहन के पास इतना ज़्यादा पैसा नहीं था कि ये ऑपरेशन करवाए। उस समय इनको बहुत ज़्यादा रोना आया कि मेरे पास पैसे नहीं, मैं कैसे इलाज करवाऊंगी। लेकिन फिर इनको विश्वास आया कि yeshu mashi मेरे पास है, मेरा यीशु प्रभु मेरे पास है, मेरी सारी समस्याओं को वही दूर करेगा। क्योंकि ये बहन yeshu mashi पर विश्वास करती। कितने सालों से आप चर्च में आती हैं बहन जी?
भैया 1 साल से आ रहे हैं हम चर्च में।
एक सालों से आप लगातार इस चर्च में आ रहे।
जी भैया।
आपने परमेश्वर पर भरोसा रखा, विश्वास किया कि yeshu mashi मुझको चंगाई देगा, मुझे छुटकारा देगा। मेरे पास इतना ज़्यादा पैसा नहीं है कि मैं अपनी बीमारी के लिए ऑपरेशन करवाऊं, इसलिए आप यहाँ चर्च में आना नहीं छोड़ा। आपने लगातार संगति करते गए, वचन को ग्रहण करते गए और सामर्थी प्रार्थनाओं को ग्रहण करते गए। और बीते 16 सितंबर 2022 को जब आप चर्च में शामिल थे, तो जब पहली बार वालों के लिए परमेश्वर के दास प्रार्थना कर रहे थे, तो उस लाइन में आप भी खड़े हो गए कि परमेश्वर के दास मेरे ऊपर ले हैंड प्रार्थना करें।
यस भैया।
और आप उस लाइन में खड़े हुए तो परमेश्वर के दास ने आपके लिए ले हैंड प्रार्थना की है।
यस भैया।
तो आइए हम अपने पहले स्क्रीन पर उस ले हैंड प्रार्थना को देखते हैं, जिस ले हैंड प्रार्थना के बाद से परमेश्वर ने इस बहन के जीवन में अद्भुत कामों को किया, जो कि डॉक्टर इनको ऑपरेशन करने के लिए बोल रहा था, लेकिन उस प्रार्थना को ग्रहण करने के बाद किस तरह से इनको छुटकारा मिला। आइए पहले हम अपने स्क्रीन पर उस ले हैंड प्रार्थना को देखते हैं।
और जब परमेश्वर के दास ने आपके लिए ले हैंड प्रार्थना की, हाथ धर के प्रार्थना की, उस समय आपको कैसा लगा बहन जी?
उस मुझे बहुत अच्छा सा लगा था, ऐसे जान पड़ा था कि मेरे अंदर से कुछ आराम आराम से सहज सहज कुछ निकल रहा था।
आपको उसी टाइम,
मेरा दर्द भी बहुत कम हो गया था।
क्योंकि उस समय आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, और जब परमेश्वर के दास ने आपके लिए ले हैंड प्रार्थना किए तो उस समय आपको ऐसा महसूस हुआ कि मेरे अंदर के कुछ चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं जो वो धीरे धीरे कर करके वो बाहर आ रही हों। फिर उसके बाद वो शुक्रवार का दिन था, वो शनिवार भी था, रविवार भी था, और सोमवार को जब सुबह आप वॉशरूम करने के लिए गए तो क्या हुआ आपके साथ?
भैया मैं बाथरूम के गए थे, फिर उसके बाद धीरे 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 मैं अपना टहलने लगी थी बाहर। उसके बाद फिर धीरे धीरे उन्हें पतली ने निकल गई थी अपने आप।
उस वॉशरूम के रास्ते से वो पथरी जो 11.8 mm की थी, 8 mm की थी, जिसके लिए डॉक्टर ने बोला कि केवल ऑपरेशन के द्वारा ही ये और ठीक हो सकती है, बगैर ऑपरेशन की ये ठीक नहीं होगी। लेकिन आपके पास इतना ज़्यादा पैसा नहीं था, इसलिए आपने परमेश्वर पर भरोसा रखा, विश्वास किया और चर्च में आए। परमेश्वर के दास ने आपके लिए ले हैंड प्रार्थना किए। उसके बाद सोमवार के दिन जब आप वॉशरूम करने के लिए गए तो वॉशरूम के रास्ते से वो 11 mm की पथरी बाहर निकली, जो आपके स्क्रीन पर आप देख रहे हैं।
यस भैया,
ये इतनी बड़ी पथरी, आप एक बार देखिए, ध्यान से देखिए, आप सोचिए कि किस तरह से इस बहन के वॉशरूम के रास्ते से बाहर निकली पथरी, जिसके लिए डॉक्टर बोल दिए थे कि आपको 40 से 50 हजार रुपए लगेंगे, आपको ऑपरेशन करवाना पड़ेगा और बगैर ऑपरेशन के ये पथरी बाहर नहीं आएगी। अगर आप जल्द से जल्द इसका ऑपरेशन नहीं करवाएंगे तो ये पथरी आपके किडनी में प्रभाव डाल सकती है, आपको किडनी में दिक्कत हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है। उस समय ये बहन थोड़ा रोई, लेकिन इनका भरोसा yeshu mashi पर बना रहा। विश्वास के साथ ये लगातार चर्च में आती रहे बहन। इन्होंने परमेश्वर पर भरोसा रखा, विश्वास किया और जब परमेश्वर के दास ने इनके लिए ले हैंड प्रार्थना किए तो ये बहन खुद बोले अपने मुख से कि जब उस समय मुझको बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था, मैं उस दर्द को सह नहीं पा रही थी, लेकिन जब परमेश्वर के दास ने मेरे लिए ले हैंड प्रार्थना किए उस समय मुझे ऐसा लगा कि कुछ चीजें हैं जो मेरे पेट से वो धीरे धीरे करके वो बाहर आ रही हैं। और इनको सोमवार के दिन जब ये बहन सुबह वॉशरूम करने के लिए गए तो ये पथरी जो आपके स्क्रीन पर दिखाई जा रही है वॉशरूम के रास्ते से बाहर निकली। क्यों बहन जी?
यस भैया,
ये सब परमेश्वर ने आपके जीवन में किया।
यस भैया।
तो ध्यान दीजिए कलीसिया, ऐसे अद्भुत काम परमेश्वर ने इस बहन के जीवन में किया। आप सोचिए कि किस तरह की इतनी बड़ी पथरी जिसके लिए डॉक्टर ऑपरेशन करने के लिए बोल दिया हो। लेकिन इस बहन का विश्वास था कि मेरा yeshu mashi मुझको चंगा करेगा, मेरी पथरी को बाहर करेगा। आप इसकी साइज को एक बार देखिए, जो रिपोर्ट में भी डॉक्टर ने बताया कि 11.8 mm की पथरी है, जिसके लिए इनको ऑपरेशन करना पड़ेगा, जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई जा रही है, इतनी बड़ी पथरी है। और ये पथरी इनके पेट में क्या कर सकती, कौन सी बीमारी बना सकती थी और किडनी में क्या प्रभाव डाल सकती थी, लेकिन इसलिए डॉक्टर इनको ऑपरेशन करने के लिए बोला, लेकिन इन्होंने ऑपरेशन नहीं करवा पाई क्योंकि इनके पास इतना ज़्यादा पैसा नहीं था। इन्होंने yeshu mashi पर विश्वास किया, उस जीवित खुदावंद पर विश्वास किया, और वो yeshu mashi, वो जीवित परमेश्वर इस बहन के जीवन में अद्भुत कामों को किया कि उस पथरी को बगैर ऑपरेशन को इनको वॉशरूम के रास्ते से बाहर निकाला। क्यों बहन जी?
हाँ,
अभी आप देखिए कि ये बहन किस तरह से इनकी आंखों से आंसू निकल रहा है। आप देखिए कि किस तरह से परमेश्वर ने इस बहन के जीवन में अद्भुत काम किया है, इसलिए इनकी आंखों से आंसू आ रहा है कि yeshu mashi ने मुझको चंगाई दिया, मेरी पथरी को बाहर निकाला है। तो जोर से ताली बजाएं इस परमेश्वर के अद्भुत कामों के लिए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
Church की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं, ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।